तो दोस्तो इस कहानी को सुनने से पहले आप अपने कान में हेटवोन जिरूर से लगा लेना क्योंकि ये कहानी अगर आप अकेले में सुनते हो तो ही बेटर होगा नहीं तो आसपास से एक दो चपल सिधे आकर आपके मुपर भी लग सकती है और ये कहानी छोटे बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है कहानी की सुरुवात में हम एक बहुती खूपसूरत डिस्टिनेशन को देखते हैं चारों तरफ हरे भरे पहाडों के बीच मौझूद नदी की उपर बहुत सारे हॉसबोट बने हुए थे इस जगह पर लोग सहर के सूर सराबे से दूर शुटिया मनाने और मचली पकड़ने के लिए आया करते थे और इस पूरे जगह को ही जिन नाम की एक लड़की अकेले चलाया करती थी जो की कुछ भी बोल नहीं पाती थी क्योंकि वो बचपन से ही गोंगी थी जिस वज़ा से वहां आने वाले टूरिस्ट उसके साथ कई बार बहुत गलत भी किया करते थे खैर जिन को भी इन सब चीजों को बरदास करने का आदत हो गया था और तो और अब तो वो इन गंदे कामों के लिए पैसे भी लेने लगी थी आज सुबह जिब जिन उठती है तो उस जगह पर हायून नाम का एक गेस अपने बेड और सारे सामान के साथ वहां आता है जिन इस सारे से उसे अपने साथ आने को बोलती है जिन उसे अपने साथ अपने फ्लोटिंग बोट पर लेकर जाती है और फिर बोट पर एक बैटरी रखकर उसे नदी के ऊपर बने एक तरतेवे घर के तरफ ले जाती है वहां पहुँचकर वो हायून का सारा सामान नीचे उतारती है और फिर अपनी बोट लेकर वहां से वापस लौड जाती है उसके जाने के बाद हायून अपने बड़ को बोट हाउस में टांग कर खुद घर के अंदर चला जाता है वहीं जिन अपने एक गेस्ट को चाय और उसके जुरत का सारा सामान दे कर वहाँ से अपनी बोट लेकर निकल जाती है फिर जब रात होती है तो जिन फिर से अपने कस्टमर के लिए जरूरत का सामान उनके बोट तक डिलिवर करने के लिए जाती है लेकिन जब वो अपने कुछ गेस्ट को कॉफी दे रही थी तो उनमें से एक गेस्ट जिनको अपने साथ बोट पर बने केबिन में लेकर जाता है और उसके साथ गलत करने लगता है और फिर थोड़ी देर के बाद वहां से बाहर आ जाता है इधर दूसरी तरफ हम देखते हैं कि हायून अपने साथ उस बोट पर एक गन लेकर आया था और वो जिनको उन लोगों के घर से निकलते वे देख लेता है जिस आदमी ने जिनके साथ गलत किया था वो अपने दोस्तों से जिनको पैसे देने को कहता है लेकिन वो लोग जिनक फैके मूऔ पर पैसे फेक देता है जो कि नदी में गिर जाती है खैर जिन उन पैसो को नदी से उठा कर अपने घर ले जाती है और अन पैसो को सुखाने लगती है जिनका घर उसी नदी के किनारे बसा हुआ था जिस नदी की नीचे से एक हाथ निकल कर उसे नदी में खेंच लेती है, खैर गिरने की आवाज सुनते ही उसके दोस्त वहाँ आकर उसे बचा लेते हैं, अब हम वापस से जिनको देखते हैं, वो हायोन के बोट पर जाती है, और उसे देखकर वहाँ से चुपचाप वापस अपने घर च चली जाती है, वो साफ सफाई करते करते ठक जाती है, तो वो वहीं सो जाती है, अब हम दो लोगों के डेट बोटी को देखते हैं, और तभी हायोन की एकदम से नीन खुलती है, क्योंकि ये डेट बोटी को हायोन अपने सपने में देख रहा था, ये डेट बोटी किसकी थी इसके बारे में हमें आगे की कहानी में पता चलेगा जिन जब हायून के घर के पास आती है तो वो देखती है कि कल रात उसने जो खाना उसे दिया था हायून ने उसे अब तक नहीं खाया है और वो बैट कर रो रहा है उसे रोते वे देख कर जिन बस उसके बारे में ही सोचने लगती है कि वो भला क्यों रो रहा है दरहसल हायून ने अपनी वैफ और उसके बॉइपरेंट को एक साथ देखने के बाद उन दोनों का मडर कर दिया था इसलिए वो पुलिस से बचने के लिए भाग कर यहां आ गया था सुबा से साम हो जाती है और वो हायून को देखते रहती है फिर रात के वक्त हम हायून को अपनी गन से खुद की जान लेते वे देखते हैं लेकिन तभी कोई उसके हासबोट के नीचे से उसे कुछ चुबाता है जिससे डर कर हायून के गन नीचे पानी में गिर जाती है तभी हम वहाँ पर से जिन को गुजड़ते वे देखते हैं जिससे हमें ये पता चलता है कि हायून की जान बचाने के लिए जिन ने उसे स्क्रूड्रेवर चुबा दिया था ताकि वो घबरा कर अपना गन पानी में गिरा दे निक्स्ट डे हायून अपने फ्लोटिंग हॉस में लगे तार को अपने पिलास से काट कर निकालता है और फिर उससे एक फिसिंग हुक बनाकर नदी में फिसिंग करने बैठ जाता है थोड़ी देर के बाद जिन वहां आती है तो देखती है कि हायून ने अपने फिसिंग हुक में चारा डाला ही नहीं था इसलिए वो उसके फिसिंग हुक में चारा लगा देती है ताकि कोई मचली उसमें फस जाए जिन हुक लगाकर जैसे ही वहां से जाती है हायून बहारा कर देखता है तो उसके हुक में मचली फस चुके थी लेकिन हायून उस मचली को हुक से निकाल कर आजात कर देता है और नदी के किनारे जिन को अपने घर में बैठ कर जूला जूलते देख उसके लिए एक वायर से एक जूला बनाता है इधर जिन जेंगल के तरफ जाती है और एक मेड़क को मार कर उसे ले जाकर हायून के बड़ को खिलाती है हायून जिन को वहाँ पर देखता है तो वो उसे एक स्कलप्चर गिफ्ट करता है जिससे उसने वायर से उसके लिए बनाया था जिन को वो गिफ्ट बहुत पसंद आता है और वो बहुत खुस होती है साथ ही वो हायोन पर और ज़्यादा नजर रखने लगती है और उसके करीब रहने लगती है अगले दिन जब जिन अपने गेस्ट हॉस की सर्विस देने जा रही थी तभी वहाँ पर दो लड़किया आती है ये दोनों लड़किया पैसे लेकर गलत काम करती थी जिन उसे अपने साथ एक फ्लोटिंग हॉस में ले जाती है उन दोनों को वहाँ पर दो लोगों ने उनके साथ गंदे काम करने के लिए बुलाया था उन दोनों को वहाँ पर छोड़कर जिन अपने बात्रूम के तरह इस्तेमाल करने के लिए बनाया था हायून वहाँ बैट कर हलका होने लगता है और साथ ही वो अपने पास वाली बोट पर उन लड़कियों को अपने कस्टमर के साथ पैसो के लिए लड़ाई करते वे भी देखता है थोड़ी देर के बाद बारिश सुरू हो जाती है इसलिए हायून अपनी बट को अपने घर के अंदर ले जाता है और जिन अपने घर से बैट कर उसे देखकर सराब पीती रहती है फिर एकदम से वो उड़ती है और सराब लेकर हायून के फ्लोटिंग हाउस पर चली जाती है और फिर वहीं बैठ कर सराब पिने लगती है, हायून भी उसके बगल में आकर बैठ जाता है, जिन उसे सराब पिने के लिए देती है, लेकिन हायून सराब पीते पीते जिन के साथ जबरदस्ती करने की कोसिस करने लगता है, और उसके कपले भी फार देता है, लेकिन जिन उस उसे धक्का देकर पानी में गिरा देती है और खुद वहां से अपने बोट को लेकर भाग जाती है थोड़ी दीर के बाद एक वहां पर राती है और जिन से उसे हायून के पास लेकर जाने को कहती है क्योंकि हायून ने उसे वहां बुलाया था जिन उसे लेकर जाना तो नहीं चाती थी लेकिन इसके लिए वो से पैसे देने वाले थी इसलिए वो से हायून के पास लिजा कर छोड़ देती है लेकिन हायून उस लड़की के साथ कुछ भी करने से मना कर देता है और बस उससे बाते करता है उससे बात करते करते बहुत देर हो जाती है जिससे कि वो लड़ से अपनी रिंग भी टैट करवा लेती है हायून उसके लिए वायर से एक बायसेकल भी बनाता है लेकिन सू को आई बहुत लेट हो चुका था वो हायून के साथ इतना खो गई थी कि उसे अपने दूसरे कस्टमर का यादी नहीं था इसलिए उसके बॉस वहां पहुंच जाते हैं और रायून को निकाल कर उसे मारने लगते हैं लेकिन सू अपने बाउस से कहती है कि वो बहुत अच्छा है उसने कुछ नहीं किया मैं उसके वज़ा से लेट नहीं हुई जिसके बाद सू के बाउस उसे अपने साथ लेकर चला जाता है फिर जब जिन एक फ्लोटिंग ह लगे इसलिए वो उसे पैसे भी दे देता है निक्स्ट डे एक चाचा अपनी बेटी की उमर जितनी एक लड़की को लेकर वहां आता है जिन उन्हें भी अपनी बोच से एक फ्लोटिंग हॉस में पहुँचा कर वहां से चली जाती है चाचा अपनी गल्पिंड के साथ चाचा अपनी में छोड़ देता है इधर सू वापस से जिन के पास आती है और उसे हायून के पास लेकर जाने को कहती है हायून जब उसे देखती है तो वो उसे बताती है कि आज मेरी चुटी है इसलिए मैंने आज सारा दिन तुम्हारे साथ बिताने का डिसाइट किया है ये सुनते ही जिन गुसे से आग बबूला हो जाती है थोड़ी देर के बाद जब हायून सू के साथ संबंद बना रही थी तो जिन उसके बातरूम से छुपकर उसे देखने लगता है लेकिन हायून उसे देख पाता इससे पहले वो वहां से चली जाती है फिर जब सू वहा से जाने वाली थी तो हायून उसे पैसे दीता है लेकिन सू पैसे लेने से मना कर देती है और कहती है कि आज मैं यहां कोई वैस्या बनकर तुमसे मिलने नहीं आई थी लेकिन फिर वो पैसे ले लेती है और वहां से जाते वक्त हायून को हग करती है और जिन यह सब देखकर र उपर मार देती है और जब वो सुको किनारे पर छोड़ देती है तो वो वापस से हायोन के फ्लोटिंग बोड पर आकर उसके होट में दात काट लेती है नेक्स्ट डे जब जिन उठती है तो वो बहुत रोती है तभी वहां पर कुछ ऑफिसर उस जगा की इंस्पेक्शन करने के लिए आते हैं लेकिन जिनका एक गिस्ट जो दो दिन पहले ही वहां आया था वो पुलिस वालों को देख कर वहां से भागने की कोसिस करने लगता है और इसी कोसिस में वो एक पुलिस ऑफिसर को स्टैप भी कर देता है दरसल पुलिस वालों के मोस्ट वांटेड लिस्ट में उस आदमी का नाम भी था लेकिन वो आदमी पुलिस से बचने के लिए पानी में खूट जाता है लेकिन उसे तहरना नहीं आता था इसलिए वो डूब कर बेहोस हो जाता है जिस वजह से वो ऑफिसर उसे मचली के काटे से पकड़ कर पानी से बाहर निकालते हैं वहीं उन भी पुलिस को देखकर बहुत डर गया था इसलिए वो उनसे बचने के लिए फिसिंग हुग को खा कर अपने अंदर की अतर्यों को डैमिज कर देता है जिससे उसे ब्लीडिंग होने लगती है खैर जिन ने उसे पुलिस से छुपते वे देख लिया था इसलिए वो उसके पहुँच जाती है और फिर पुलिस वालों से उसकी जान बचाने के लिए उसे बातरूम होल के नीचे चुपा देती है दरसल हायून ने अपनी बीबी को किसी और मर्दे के साथ देखने के बाद उसका मर्डर कर दिया था जिस वजह से उसे ड्रावने सपने आते थे और प वापस से चले जाते हैं उनकी वहां से जाते ही जिन फिस्टिंग रोट से खीच कर हायून को बाहर निकलती है वो भी होस हो चुका था इसलिए वो से CPR देकर होस में लाती है लेकिन अभी भी वो फिस्टिंग होक उसके मुं में ही फसा था इसलिए जिन उसके मुं को एक रखती है वो उसे अपने घर से गरम कब्ड़ेला कर दीती है फिर एक दिन वो हायून को अपने साथ बोट पर बैठा कर उस जिगह से बहुत दूर खुमाने के लिए लेकर जाती है जहां पर बड़े बड़े घास थे अगले दिन सु दुवारा से हायून से मिलने के लिए आत जाती है नहीं तो वो उसके बोट को खराब कर देती लेकिन जिन उसे हायून के फ्लोटिंग हॉस में ले जाने के बजाए एक दूसरे फ्लोटिंग हॉस में ले जाती है और वहां ले जाकर वो उसके हाथ पैर बांद कर मूपर टेप लगा देती है और तो और वो उसके बो को आज्याद करने की कोशिस में केबिन से बाहर निकल कर नीचे नदी में गिर जाती है और हात पैर बंदे होने के कारण वह बोढ़ भाब कर लाती है और आले कोई स्कूटि के साथ बांध कर नदी में डाल देती है ताकि वजन ज़्यादा होने की वज़ा से सू की डेट बॉड़ी नदी के अंदर ही रहे फिर जब रात होती है तो सू का बॉस उसे ढोंडते वे वहां आता है और जिनके बोड को लेकर हायून के फ्लोटिंग बोड पर पहुंच जाता है लेकिन जब उसे सू कहीं नहीं मिलती तो वो हाय उनको मारने लगता है उन दोनों की लड़ाई शुरू हो जाती है और इसी लड़ाई में हायून बॉस को नदी में धक्का दे देता है बॉसको तैरना नहीं आता था इसलिए वो डूब कर मर जाता है लेकिन तभी वहां पर जिन आती है और फिर वो दोनों मिलकर बॉसको ए मचली फस्ती है जिसे उस चचा ने आधा खा कर जिंदा छोड़ दिया था हायून भी उसे नहीं मारता और जिंदा छोड़ देता है उसे परेशान देख कर जिन उसे हग करती है लेकिन वो उसके उपर गुसा करने लगता है जिसके बाद जीन उसके बढ़ को पिंजरे के साथ नदी में डुबा देती है जिसके बाद हैयून गुसे में वहां से जाने के लिए अपना सामान पैक करने लगता है जीन उसे रोकने की कोशिस करती है तो वो उससे कहता है कि मैं तुम्हारा पती नहीं हूँ जिसके बाद जिन अपने बोट को लेकर वहां से चले जाती है ताकि हायून वहां से जाना पाए लेकिन रात के अंधेरे में हायून अपने फ्लोटिंग बोट से एक ड्रम निकाल कर उसके जर्ये तैड़ते वे वहां से निकलने का डिसाइड करता है लेकिन उसकी ड्रम छूट जाती है और वो डूबने लगता है खैर वक्त रहते जिन वहां पहुँच कर उसे मचली के काटे से पकड़ कर उसकी जान बचा कर उसे वापस से उसके फ्लोटिंग बोट पर ले आती है जिसके बाद हायून उसे बहुत मारता है लेकिन मार खाते व की देखता है इसलिए वो मौके का फैदा उठाकर जिनके बो APP को लेकर वहां से भागने का सोचता है लेकिन बोट के आवाज से जिनके नीन खूल जाती है वो उसे जाता देखकर रोने लगती है लेकिन वो बोल नहीं पाती क्योंकि वो गोंगी थी इसलिए वो फिसिंग होग को अपने पैरों के बीच डाल कर बाहर खीच देती है जैसे की दर्द के मारे वो चिलाने लगती है उसके चिलाने की अवाज सुनकर हायून बोट को वापस गुमाता है और उसके पास चला आता है जिन पूरी तरह उन्हों खुसी खुसी एक साथ वही रहने लगते हैं और तो और रायून बेयब जिनके इस बिजनेस में उसका साथ देने लगा था फिर एक दिन वो बोड़ा चचा एक बार फिर अपनी बेटे की उमर की एक दूसरी लड़की के साथ आता है जिनका ये होटल ओयो से कम नह कर उसका घड़ी नीचे नदी में गिर जाता है जिससे की चाचा गुसे में अपनी गल्फिन को एक थपड़ भी लगाते हैं क्योंकि चाचा की वो घड़ी बहुत कीमती थी जिसके बाद चाचा अपने एक आदमी को कॉल करके वहाँ पर डैवर्स को भेजने के लिए कहता ह हायून और जिनके जब नीन खुलती है तो वो नदी के अंदर से कुछ डैवर्स को सू की स्कूटी और उसकी डिड़ बोड़ी को निकालते वे देखती है इन डैवर्स को चाचा ने अपनी घड़ी निकालने के लिए बोलाया था उन्हे वहाँ देखने के बाद जिन अपन करना ले अब हमें कुछ दिनों के बाद हायून को नदी के किनारे जाते वे दिखाया जाता है और तभी हम जिनकी बोड़ पर उसकी डिड़ बोड़ी को देखती है दरसल जिन उस दिन अपनी बोड़ के साथ ही डूप कर मर गई थी जब चाचा ने सूकी डिड़ बोड़ी मैंने एक ऐसे ही मुवी के स्टोरी को एक्स्प्लेन किया था अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा तो वाच निक्स्ट पर क्लिक करके उसे जरूर से देख ले तो विल गाइज आज की कहानी में इतना ही फिर मिलता हूं किसी मज़ेदार से कहानी के साथ थैंक्स डो किसी मुवी को विल देख ले एख लोगोंभा आप